गाड़ी की ओपने हो गई है अभी गाड़ी की की भी मिल गई है तो आज हम गाड़ी की राह देख रहे हैं सबी लोग यहाँ पर बैठ गए हैं तो देखें यहाँ पर प्रियांच भी बैठ गया है साथ में प्रियांज के फ्रेंड भी बेटे ये देखिए तो अभी हम वेट कर रहे हैं गाड़ी का तो बहुत जड़ा गर्मी है तो पुरा पसीना पसीना हो गए ये देखो प्रियांज भी पसीना पसीना हो गए पुरा गीले बाल हो गए तो अभी आने के लिए आदा गंटा है करीबन तो हम यहाँ पे सभी लोग वेट कर रहे हैं कार की कब आएंगी कब आएंगी करके तो ये लोग भी प्रियांश के फ्रेंट सभी वेट कर रहे हैं हम सभी बच्चे गाड़ी की रहा देख रहे हैं यहाँ पर तो भी जस आने वाली है हम गाड़ी की पूजा करने के लिए थाली सजाते है तो देखें आप देख सकते हैं कि गाड़ी आ चुकी है घर पर और यह रही हमारी घर की गाड़ी तो यहाँ देखें ड्राइवर पर गाड़ी चला रहा है यहाँ एंटर्टेंट्मेंट के लिए भी मीनी टीवी चैसे लगाया है तो देखें यहाँ पर बोर भी नहीं हो सकते हैं वाव कितना अच्छा है तो आप देख सकते हैं कि यह बच्चों को बहुत ज़्यादा एकसाइटमेंट है कार में हम भी बेट जाए और सवारी करके आए प्रियांच के साथ सवारी करने जाएंगे बच्चे भी प्रियांच भाबा थाली पकड़ के पुझा कर रहे है गाड़ी की तो यहाँ देखें उनका फ़स्द है तो उनको भी बहुत ज़्यादा एकसाइटमेंट है तो वो भी बहुत ज़्यादा खुश है और यह देखें प्रियांच और प्रियांच के पपा भी आ चुके है तो यह प्रियांच भी उसकी तो खुसी ही नहीं मारी है और यह देखो बहुत वो गाड़ी में बैटूंगा बैटूंगा ऐसा ही बोल रहा है तो पूजा चली रही है वो पूजा करी रहे है गाड़ी की तो देखे इसके बाद क्या करते है प्रियाँच के बाबा की पुझा हो गई है तो ये हार लाना ही भूल गए है गाड़ी के लिए जादा प्यारा लगता है नहीं नोग गाड़ी होने के वज़े से पर ये भूली गए है तो अभी हमें ऐसे ही पुझा करना पड़ रहा है तो देखो ये प्रियांच और प्रियांच की पपा भी आए है प्रियांच गाड़ी के पास खड़ा हो चुका है अब उसे लगता है कि हमें गाड़ी पे बैठ जाना चाहिए तो प्रियांच डोर खोलने की कोशिश कर रहा है पर उसे ओपन ही नहीं हो रहा है तो वो अपने अ यह पीछे का साइड है जिसमें प्रियांश बैट के देख रहा है कैसे है गाड़ी तो उसे भी मज़ा आ रही है बहुत ज्यादा पर्स टाइम है प्रियांश का गाड़ी पर बैटना तो बहुत ज्यादा खुश हो रहा है वो और अपने साथ में अपने दोस्तों को भी बिला रहा है पर दोस्तों तो चले गए है तो वो नहीं आपा रहे है